रूहानी नशे द्वारा दुख अशान्ती के नामनिशान को समाप्त करने वाले सर्व प्राप्ति स्वरुप भव रूहानी नशे में रहना अर्थाद चलते फिरते आत्मा को देखना वा आत्म अभिमानी रहना इस नशे में रहने से सर्व प्राप्तियों का अनुभव होता है प्राप्ती स्वरुप रूहानी नशे में रहने वाली आत्मा के सब दुख दूर हो जाते हैं दुख अशान्ती का नामनेशान भी नहीं रहता क्यूंकि दुख और अशान्ती के उत्पत्ते और पवित्रता से होती हैं जहां और पवित्रता नहीं वहां दुख अशान्ती काहां से आये जो पावन अत्माई हैं उनके पास सुख और शान्ती स्वतह ही हैं मैं आत्मा स्वयम को अनुभव कर रहे हैं एक सुन्दर चमकता हुआ से तारा जूतिर पिंदू आत्म अभिमानी स्थिती का अनुभव मैं आत्मा इस शरीर में माध्य पर प्रकुटी के मध्यव एक सुन्दर चमकता हुआ से तारा आत्मा को देख रहे हैं अनुभव कर रहे हैं आत्मा अभिमानी स्थिते रूहानी नशा चलते फरते रूहानी नशे में मैं आत्मा और परम्पिता परमात्मा परमात्मा से मिलते पवित्रता का अनुभव परम्पिता परमात्मा पवित्रता का सागर मैं आत्मा आत्मा भिमानी स्थिते रूहानी नशा परमात्मा का बच्चा परम्पिता पर्मात्मा की तरह मैं आत्मा पवित्रता का सागर मन में पवित्र संकल्प शुद्ध संकल्प पवित्रता शुद्धता से भरपूर मेरा मन क्योंकि पवित्रता से भरा हुआ शुद्ध संकल्पों से भरा हुआ मन में कोई और पवित्रता और शुद्धता का संकल्प नहीं क्योंकि मन में कोई और पवित्रता नहीं मन पवित्रता से भरा हुआ इसलिए सुख का अनुभव शांति का अनुभव पवित्रता, सुख, शांती से भरपूर मैं आत्मा और इसलिए कोई दुख नहीं, कोई अशांती नहीं दुख अशांती का नामनिशन नहीं मैं आत्मा, सुख, शांती से स्वतह ही भरपूर आत्मा सर्व प्राप्तियों का अनुभव, सर्व प्राप्ती स्वरूप रुहानी नशे द्वारा, दुख अशांती के नामनिशन को समाप्त करनी वाली मैं सर्व प्राप्ती स्वरूप Om Shanti